तो नमस्कार साथियों, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। और दोस्तों, कोई अपडेट तो नहीं है, लेकिन अब जैसे भर्ती रिजल्ट आ चुका है और अब इंतज़ार ये होगा कि नई भर्ती कब आएंगी और मतलब किस विभाग में या कौन सी भर्ती आएगी, अब सी की आएगी या डी की आएगी। तो ये मैं आपको बता दूं, जिन्होंने तेरह हज़ार पाँच सौ में से आपने पता होगा कि आपको भी एक अभी भर्ती हुई थी डी ग्रुप की, लेकिन कल फिर रिजल्ट आया है, आप सभी को पता है, और उनमें से डी ग्रुप के पद भी खाली हुए होंगे, ये भी आपको पता होना चाहिए। और उन्हीं को दोस्तों अब रीओपन किया जा सकता है, यानी दोबारा से डी ग्रुप की भर्ती भी अब की जा सकती है। और ये बताया जा रहा है कि लगभग छः से सात हज़ार पद फिर डी ग्रुप के निकाले जा सकते हैं। ये भी एक बड़ी खबर है। मतलब ये लगा लो कि आप तेरह हज़ार पाँच सौ में से ये लगा लो लगभग छः से सात हज़ार मैक्सिमम आप लगा के चलो, जिन्होंने आगे ज्वाइन किया है। कोई क्लर्क लगे हैं, कोई कुछ लगा है, कोई कुछ लगा है, ऐसा भी हुआ है। और हरियाणा पुलिस में भी मतलब सिलेक्शन हुए होंगे। तो ये मान के चलो कि आप लगभग छः से सात हज़ार बच्चे ऐसे मिलेंगे, यानी छः से सात हज़ार पद दोबारा रीओपन होने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। जी हाँ दोस्तों, आ, मैं आपको फिर बता दूं, आप सभी को पता भी है, वैसे तो बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन दोबारा से रीओपन डी ग्रुप के पद होने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं और लगभग छः से सात हज़ार पद यहाँ पर बताए जा रहे हैं। अगर कोई और अपडेट आएगी तो आपको बताऊंगा, लेकिन आप तैयारी करते रहें। ये बीजेपी सरकार है, भर्तियां ऐसे ही चलती रहेंगी और भर्तियां मुझे लगता नहीं कि ज़्यादा दिन लगेंगे, दोबारा फिर ये ओपन करेंगे डी ग्रुप की भर्ती। उसके बाद फिर देखने वाली बात होगी कि और कौन सी भर्तियाँ, कौन कौन सी भर्तियाँ ये निकालेंगे। तो एक ज़रूरी सूचना थी आप सभी के लिए, जिन जिनका भी सिलेक्शन नहीं हुआ है, वो डिसअपॉइंटेड है थे, तो आपके लिए मैं वीडियो लेकर आया हूँ ये। तो आप बिल्कुल भी चिंता नहीं करें, आपका भी सिलेक्शन होगा। और अब दोबारा से रीओपन मुझे लगता है ज़्यादा देर नहीं लगेगी भर्तियों को होने में। डी ग्रुप की मैं खासकर बात करूं तो लगभग छः से सात हज़ार पद रीओपन होने जा रहे हैं। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।